नमस्कार मित्रों, मैं हूं एस्ट्रो रविशंकर और हमारे चैनल में आपका स्वागत है। रत्न विज्ञान की अगर हम बात करें तो मनुष्य रत्नों का चयन अपने लिए टाइम टू टाइम कहीं ना कहीं लाइफ में करता ही रहा है। और ये रत्न का जो विज्ञान है बेसिकली ज्योतिष विज्ञान की ही then है। और ये जो रत्नों का जो चयन करता है मनुष्य, ये ज्योतिष के द्वारा ही संभव है। यदि आप किसी अच्छे ज्योतिष आचार्य से परामर्श लें, किसी विद्वान से लें, तो आपको बताते हैं कि कौन सा रत्न आपको आपके हिसाब से अच्छा सूट करेगा, आपको कैसे वो लाभकारी सिद्ध होगा आपके लिए। कई लोग मैंने देखा एक्सपेरिमेंट करने के लिए अपने आप ही वो डालते रहते हैं, तो वो मैं कहूँगा वो चीज़ आप अवॉइड कीजिए और किसी एक्सपर्ट के जो एस्ट्रोलॉजी की नॉलेज रखता हो, ज्योतिष के विद्वान हो जो, उनसे आप परामर्श लीजिए। आज हम इन्हीं रत्नों में से शनि का एक उपरत्न होते हैं। आ, वैसे तो काफ़ी उपरत्न है देखा जाए तो, लैपिस लाजूली है जिसको लाजवर्त बोला जाता है, नीली है, लेकिन आज हम बात करेंगे नीलम के उपरत्न कटेले की। और ये जमुनिया और Amethyst, इसको इंग्लिश में Amethyst भी बोलते हैं, इन नामों से ये प्रसिद्ध है। और शनि के कुप्रभावों से ये हमें बचाने में बहुत सहायक होता है। इवन जो ये कटेला है जिसको हम जमुनिया बोलते हैं, ये चक्र बैलेंसिंग में, जो सहस्रार चक्र होता है हमारा, उसकी बैलेंसिंग में ये बहुत अच्छा कारगर सिद्ध होता है। और इसीलिए ये हम हमारे बॉडी के जो नर्वस सिस्टम होता है ये उसको हील करता है बहुत अच्छे से। इसमें ही Amethyst के अंदर बहुत अच्छी हीलिंग पावर्स होती हैं। और यही कटेला Amethyst जिसको हम बोलते हैं, ये जियोट के फॉर्म में भी, यानी एक लंप होते हैं, रॉक के लंप होते हैं Amethyst के, मेटालिक ओर होता है बेसिकली एक तरीके से वो, उसके फॉर्म में अगर हम उसको हम घर में रखते हैं या ऑफिस में रखते हैं तो वास्तु दोष सारे वो दूर करता है। तो ये चीज़ भी देखी गई है, बहुत कारगर होता है वास्तु दोष को भी हटाने में। ये वास्तु दोष अब ये कैसे हटाता है मैं आपको बताता हूँ कि इसमें से एक ने, कुछ नेगेटिव आयंस एमिट होते हैं और वो नेगेटिव आयंस बैड पार्टिकल्स को, चाहे बॉडी से हो चाहे एनवायरनमेंट में हो, उसको वो न्यूट्रलाइज करते हैं। तो ये बहुत अच्छा वास्तु में हीलिंग करता है, बहुत अच्छी इसमें हीलिंग टेंडेंसीज होती हैं, वास्तु को भी ये बेसिकली रेक्टिफाई करता है। पैरालिसिस अगर किसी का हो गया हो तो पैरालिसिस में ये बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। अस्थमा के अंदर, अस्थमा के जो पेशेंट्स हैं उनको भी कटेला पहनना, अगर वो पहने तो उनको कहीं ना कहीं ज़रूर लाभ होगा उसको। <clears throat> इवन न्यूरो कुछ प्रॉब्लम हो जाए, नर्वस सिस्टम से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो जाए, तो उसके अंदर भी ये ये बहुत कारगर सिद्ध होता है, आप ध्यान रखिएगा। और शनि के कुप्रभावों से तो ये बचाते ही है, जैसे मैंने बताया। और कई लोग मैंने देखा नीलम की बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है, नीलम नीलम बहुत ज़्यादा मैंने सुना। हाँ, नीलम करता है काम, लेकिन कटेला भी, इसको भी कम मत समझिएगा, सब्सिट्यूट है ये, रत्न है, इसलिए इसको कम मत समझें। चीप मिलता है, सस्ता मिलता है, इसलिए भी इसे कम ना समझें। लेकिन मैं इसमें बता रहा हूँ, इसमें बहुत हीलिंग प्रॉपर्टीज़ बहुत अच्छी होती हैं और बहुत लाभकारी ये सिद्ध होता है। और स्पिरिचुअल स्टोन भी इसको बोला जाता है। अध्यात्म की भी जो जर्नी पे निकला हुआ है उसके लिए भी ये बेसिकली चक्र बैलेंसिंग में जैसे मैं बता रहा हूँ ये यूज़ होता ही है, लेकिन ये इंसान को अध्यात्म की ओर भी लेके जाता है। और ये अब अलग अलग फॉर्म्स में अवेलेबल है। जियोड के फॉर्म में जैसे मैंने बताया अवेलेबल होता है, जेम स्टोन्स के फॉर्म में, नगों के फॉर्म में मेरा मतलब ये अवेलेबल होता है। और इसकी क्रिस्टल बॉल्स भी आती है Amethyst की, तो वो आपको मिल जाएंगी मार्केट में, या जयपुर तो है ही इसकी मंडी, या वहाँ से भी ला सकते हैं इसको जाके, वहाँ अच्छा रेट भी मिल जाएगा आपको। तो ये आप अगर इस पर ध्यान से अगर आप आत्ममंथन करेंगे तो आप देखेंगे कि 360 डिग्री इसके हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। और इमोशनल इश्यूज से भी कोई अगर गुजर रहा हो, इमोशनल इंस्टेबिलिटी हो जाए इंसान को, तो उसकी इमोशन को बैलेंस करने में बहुत कारगर सिद्ध होता है Amethyst. कटेला बहुत अच्छा लाभ देता है उसके अंदर। और एनर्जी हीलिंग तो मैंने बताया जैसे इससे होती है, और इसको पहनने से हमारी बॉडी में सेल रीग्रो रीग्रो होते हैं, रीजनरेट होते हैं। सेल ग्रोथ की बहुत, उसको रीजनरेट होने की, सेल की ग्रोथ की क्षमता, उसकी टेंडेंसी बढ़ जाती है। इस तरीके की इसमें प्रॉपर्टीज होती हैं। ब्लड सर्कुलेशन हमारा जो होता है, ब्लड सर्कुलेशन वो इंप्रूव होता है। तो इवन उस, उसी बात से मैंने रिलेटेड रिलेटेड जैसे पहले आपको बताया कि नर्वस सिस्टम में इसलिए बहुत कारगर सिद्ध होता है। और जो हम एंटीऑक्सीडेंट्स लेते हैं बॉडी में, विटामिन सी हो गया या और चीज़ें हो गई एंटीऑक्सीडेंट्स, तो ये एंटीऑक्सीडेंट्स के लिए भी एज अ कैटलिस्ट काम करता है, उसको बढ़ाता है उस उनकी पावर। तो देखा जाए तो ये हर तरीके से हमारी बॉडी में कुछ भी अगर positive कुछ एक्टिविटी हो, हो रही है उसको एनहेंस करता है, और नेगेटिविटी तो मैंने देखा ये खींच ही लेता बाहर। और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी ये प्रदान करता है। अगर कोई फाइनेंशियली इंस्टेबल बहुत टाइम से चल रहा है तो ये Amethyst वो धारण कर सकता है। लेकिन Amethyst को धारण करने से पहले एक बार शनि की पोजीशन में फिर भी कहूँगा आप किसी ज्योतिषाचार्य से परामर्श करके चेक करवा लें एक बार कुंडली में। वैसे तो ये उपरत्न है, I don't think इसकी इतनी कुछ नेगेटिव इसकी इंपैक्ट होती है, और क्योंकि इसमें क्यों हीलिंग स्टोन है बेसिकली, अगर शायद कोई और स्टोन होता तो मैं वो एक बार सोचता, ये हीलिंग में यूज होता है तो ये काफ़ी लोगों को ये बेनिफिट कर सकता है। और अगर इसको आपने अगर ज्योतिष के परामर्श के हिसाब से अगर इसको धारण करना है तो शनिवार के दिन सही मुहूर्त देख के पहले उसका विधिवत शुद्धिकरण करके फिर प्राण प्रतिष्ठा करनी है उसके अंदर और फिर इसको आपने धारण करना है। इसको पंच धातु में धारण कर सकते हैं और आप देखेंगे धारण करने के बाद ये कितने अच्छे आपको रिजल्ट्स देना स्टार्ट कर देता है। तो आशा करता हूँ जो आज कटेला जमुनिया या Amethyst जो इस नाम से ये स्टोन फेमस है, इसके इस पर हमने जो वीडियो बनाया आपको पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल बटन दबा दीजिएगा। नमस्कार।